प्रेंट स्वागत है आपका फोकस औन एजुकेशन में मैं एजुकेटर आप सब के लिए इंपोर्टेंट फेक्स लाई हूँ जो कि आपके कंपटिटी एक्जाम में हल्प करेगा क्या कुछ एक खास शेली नज़र ढलते हैं आज 4 सप्तमबर 2020 है और फर्ष्ट पिंट क्या है इंद्रा 2020 सेन अभयास किन दो देशों के बीच में हो रहाई भारत और रश्या के बीच में और ये आईजीत कहाँ पे होगा ये होगा state of मलक्का जो कि आंडुमान सागर में है next point कहे किस राज्य ने बिजली चोरी निर्धो निरोधक पुलिस स्टेशन स्थापित करने का निर्णे लिया है तो किस ने लिया है उत्तर परदेश ने उत्तर प्रदेश में अभी हाल ही में जहासी में रानी लक्षमी बाई त्रिशी विश्य विद्याले की स्थापना की गई है। ज्यादा आबादी भी उत्तर प्रदेश में है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है। ग्लोबल इन्वेशन इंडेक्स 2020 में भारत का क्या स्थान रहा है। जिसे की हम वीपो द्वारा यह लॉंच किया गया है। तो अब जो 2020 में रहा वह 48 वा स्थान है। 2019 में क्या था? 52 प्लेस पे था और 2018 में था 57 प्लेस पे तो 2019 में जो 52 प्लेस पे था तो अब यह दो चार पायदान और आगे घसक गया है। यह रैंकिंग इंपोर्टेंट बन जाती है। नेश्ट पॉइंट देखते हैं हम क्या है कि किसने ग्रीन है ग्रीन टीम एहड मार्केट नामा कभियान शुरू किया गया है। तो यह किसने क्या है आर के सिंग द्वारा सुरू किया गया है। नेश्ट पॉइंट क्या है कि किस देश में साइकलिंग सब्मिट 2021 का आयोजन किया जाएगा। तू कहां पर किया जाएगा भारत में। भारत में तीन प्रमुक सहरों को देखा गें। इसमें आयोजित किया जाएगा दिल्ली मॉंबई और बैंगलोरू। और क्या है जो सब्मिट होंगी जनी ची 20 कि सब्मिट 2022 में पर होगी इंडिया में होगी पिंटर पॉल सब्मिट 2022 में पर हो इंडिया में होगी और आपकी यू मतब अंडर 17 फुटबॉल अब 2020 में होना था लेकिन COVID-19 को जैसे पॉस्ट पॉंट कर दिये गए आप कब होगी 2021 में होगी तो यह पॉंट याद रखेगा नेच्ट पॉंट क्या है कि कितने राज और केंदर शासित प्रदेश मिलाकर एक राश्ट एक राशन कार्ड योजना का हिस्सा बन गया है तो अब इसमें कौन एक यूटी जुड़ा है तो वो आपका जुड़ा है आपका लद्दाग और एक लक्षेदीब यह पॉंट याद है 2021 मार्च में पूरे भारत में इसको लागू कर देना और इस्टार्ट हुआ था अप्रेल 2018 में पहले इसको चार स्टेट में लागू किया गया था जमू कस्मीर मनिपूर नागालन और उत्राखड में यह किसके द्वारा लॉंच किया गया था यह आपका काम करता है तो यह नैशनल फूट सेक्योटी एक्ट 2013 के अंदर यह काम करता है और अभी टोटल कितने स्टेट और यूटी हो गया है मिलाकत 26 हो गया है ठीक है और यह काम करता है आपका राशन कार्ट प्रॉबविल्टी की माध्यम से जिसमें की दो पाइलट पहले प्रोज की जैसे जो भी माइग्रेंट है ठीक है इनर माइगरेंट मतबं आंतरीक प्रवासी है जो एक झात दूसरे राज में जाके बसते हैं और अगर पर यूपी कोई मज़ या सविधा नहीं मिलेगी मत्तब राशन काड़ में की होता है किवध ही कम Parlayake कम पैसे में आपको भोज़न मिल जाता है तो ऑघर यह स्क्यूंहां लागू हो गइए एक एक राश्ड एक राशन कार्ड तो आपको राशन कार्ड एक ही रहेगा और किसी भी राज में अगर आप चले जाओगे तो आपको खाना बहुत ही सस्ते दामते मिल जाएगा तो इसका काम है किस देश के साथ भारत रक्षा उर्जा और आतंगवादि का मुकाबला करने में अपना संबंद स्थापित कर रहा है तो किसे कर रहा है नाई जीरिया से कर रहा है अभी हमने देखा कि अफरीका का कॉंटिनेंट नाई जीरिया में लास्ट पोलियो फिला और डबलू एचो न यह गुंड़ा एक्ट लाया है तो यह कौन लाया है गुजराद यह एंटी सोशल एलिमेंट्स को दूर करने के लिए किया है नेक्स्ट क्या है इंपोर्टेंट किस सेना के खेल मंत्री मंत्राले बोर्ड को रास्टि खेल पुर्टसांद पुरसकार 2020 से समानित किया गया तो ठीक है अभी हमने देखा इसके बारे में को लांच किया है तो वो किसे सम्बंदित है यह आपका electricity से सम्बंदित है ठीक है next point क्या है कि किसके किसने प्रिथवी अवलोकर उपगरह लांच किया है तो space x ने किया है अभी space x के CEO कौन है एलन मस्क जो की तीसरे सबसे बड़े क्या बन गया है हमारे पताईए ब्लोंस बर्ग के द्वारे रीचेस्ट परसन बन गया है next point क्या है कि 2021 तक सबसे अधिक कर्ज लेकर कर्ज के बोज से किस देश पर हो जाएगा कर्ज का बोज किस पे सबसे ज़्यादा बढ़ रहा है तो यू कौन है भारत है next point क्या है हमारा कि एक का भारत स्रेष्ट भारत प्रोग्राम कारिकरम के तहत उत्तरा खंड को किस राज से जोड़ा जा रहा है तो एक भारत स्रेष्ट भारत कारिकरम के अंदर उत्तरा खंड को करनाटक से जोड़ा जा रहा है नेक्स्ट क्या है CBDT यानि Central Board Direct Tax के अध्यक्ट के रूप कौन है जिनका 6 मां के लिए कारिकाल बढ़ा दिया तो वो कौन है प्रमोध मोधी जी है नेक्स्ट हम देखते हैं जरा एक Commonwealth Nation Organization को देखते हैं जिसका Headquarter का है लंडन यूनाटेट किंग्डम में है इसके मेंबर कितने है 54 इसके मेंबर है अभी री जॉइन कौन कर रहा है मालदी पहले कर रहा किया था फिर छोड़ दिया फिर वापस से कर रहा है तो अब कितने हो गए 54 हो गए इसकी establishment में तीन हम declaration को देखते हैं एक है बाल फोर्ड डिक्लिरेशन एक है आपका स्टेटेस ओफ वेस्ट मिनिस्टर और एक है लंडन declaration इनकी यह देख लीजे 1926 1931 और 1940 इसके हैड कौन होती है तो क्वेल इनलजाबेट इसकी हैड होती है नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि अभी टाइफून आ रहा है वोक्स का नाम क्या है मैस का मैस का नाम है यह किस देश में आएगा तो यह नौर्थ कुरिया में हिट करेगा नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि तीसरा एनुवर लीडर्शिप सब्मेट ओफ यूएस आई एस पी एफ यानि यूएस इंडिया स्ट्रेजी पार्टनर्सी फॉरूम किन दो देशों की बीच में हो रहा है तो इंडिया यूएसे की बीच में हो रहा है और इसकी थीम क्या है हम एस्टीयों को जड़ा देख लें एस्टीयों मीटिंग अभी यह कहां कंड़क्ट कराई जा रही है तो यह इसका फुल फॉर्म होता है संगाई को और ऑपरेशन और दो हजार एक में इसका फॉर्मेशन किया था इसका है तो चाइना की बीचिंग सहर में है एट कंट्री जिसके मेंबर हैं चाइना इंडिया कजाकिस्तान क्रिगिस्तान पाकिस्तान रशिया तजाकिस्तान उजबेकिस्तान और चार इसके अब्जर्वर हैं नेक्स्ट पॉइंट देखिए किसके सेकेटरी जनल कौन है तो बलादमिल नौर्वेज के सेकेटरी जनल पहला जो सबम हो रहा है तो यह आपके रशिया के सेंट पीटरबर्ग में हो रहा है और ऐसा नहीं है कि रशिया में पहली बार रशिया पांचवी बार यायुजित करा रहा है यह पॉइंट याद रखेगा पहली बार 2002 में कराया था फिर तीन नौ फिर पंद्रह में कराया था यह सबमेट हुई थी स्टेट्स की हुई थी और हैड ऑफ गवर्मेंट की मीटिंग 2019 में स्टेट्स की कहा हुई थी यह उजबेकिस्तान के तासकन में हुई थी और इंडिया का 2020 जो होगा वह इंडिया के नेदिल्ले में होगा अभी हमा हमार एक्स्टरनल अफ्पेरvard मिनिस्टर कौन है डॉक्टर एस्जय संकर को बुलाय गया है और डिफेंस सियो डिफेंस मिनिस्ट्री मीटिंग 2020 यह भी धूरी है राश्या में हो रही है कभी डिफेंस मिनिस्ट्री किसके पास है राजना सिंग अभी इसको अठेंड करने ग कमेंट कीजिए शेल